Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को ये बहुत ही आसान से फटाफट बनने वाला स्वेटर डिजाइन लेकर के आई हूँ, जो कि आप मैंने यहाँ पे सैंपल के लिए थोड़ा सा बना करके दिखाया है आपको। और मैं आपको स्टार्टिंग से बना करके बताऊंगी कि कैसे ये डिज़ाइन आप बना सकती हैं। इस डिज़ाइन को आप जो है टोपी में बना सकती हैं, मफलर बना सकती हैं, मोजे में भी इसे बना सकती हैं, फुल स्वेटर बना रही हैं तो उसका बॉर्डर बना सकती हैं। तो बहुत ही खूबसूरत नज़र आने वाला है ये डिज़ाइन। ये तीन प्लस एक चार चार फंदों का पैटर्न रहेगा। तो इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि मैं इसी तरीके के खूबसूरत से वीडियोस लेके आऊँ तो उसके नोटिफिकेशन जो है आप तक आ जाएंगे और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकती हैं। सामने से कुछ इस तरीके से नज़र आएगा और पीछे से कुछ इस तरीके से नज़र है, बिल्कुल भी उलझन नहीं है पीछे साइड में। तो आप इसे बेबीज़ के भी स्वेटर में अप्लाई कर सकती हैं। चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। बहुत ही आसान है। जैसा कि यहाँ पे मैंने बॉर्डर बना लिया है थोड़ा सा और कुछ फंदे निकाल लिए हैं, जो कि मैं आपको बना करके बताऊंगी कि कैसा ये बनेगा। तो शुरू से क्या करना है आपको, फोर फोर फंदे का पैटर्न है। तो इस तरीके से पहले फंदे स्किप कर लीजिए या फिर आप उल्टे बीन लीजिए। उसके बाद जस्ट उसके दूसरे फंदे को हमें उल्टे बीनने हैं और तीन फंदे उतारने हैं सिलाई में, एक दो और ये तीन, तीन फंदे उतार लेंगे। फिर चौथे फंदे को उल्टा बीनेंगे। देखिए इस तरीके से ये ऊन सामने आ जाएगा। फिर से हमें तीन फंदे उतारने हैं, एक दो तीन। चौथे फंदे में इस तरीके से बीनने, फिर एक दो तीन फंदे उतार लेंगे, चौथे फंदे बीनेंगे, एक दो तीन फंदे उतारेंगे, चौथे फंदे बीनेंगे। इस तरीके से आप जो है पूरी सिलाई बीन लीजिएगा। देखिए कुछ इस तरीके से नजर आने वाला है। थोड़ा सा और बीन लेने के बाद ही ये डिजाइन जो है मालूम पड़ेगा। तो इस तरीके से ही आपको करना है, तीन फंदे उतारने हैं, चौथे फंदे को बीनना है, एक दो तीन, तीन फंदे स्किप करेंगे दूसरी सिलाई में और चौथे वाले फंदे को उल्टा बीन रहे हैं। ये फर्स्ट रो है राइट साइड से, आपको इसी तरीके से बीन करके इसे कंप्लीट कर लेना है। अब लास्ट में दो फंदे उल्टे बचते हैं तो इसे हमें उल्टे बीन लेने हैं। देखिए इस तरीके से फर्स्ट रो आपको बीन लेना है। सभी फंदे जो हैं थ्री फंदे स्किप करने हैं और फोर्थ वाले फंदे को उल्टा बीनना है। उसके बाद हम आ जाएंगे सेकंड सिलाई बैक साइड से। तो बैक साइड से हमें क्या करना है, इन सभी फंदे को इस तरीके से उल्टे उल्टे बीन लेने हैं। देखिए जितने भी आपने फंदे लिए रखे हैं सत्तर अस्सी फंदे, उस तरीके से आपको सभी फंदे को पीछे साइड से उल्टे बीन लेने हैं। बस इसे जो है उल्टा और सीधा बीनना है, इसमें ही आपका ये डिज़ाइन जो है कंप्लीट हो जाएगा। और आप इस डिज़ाइन को आराम से मफलर वगैरह बना सकती हैं, मोजे में अप्लाई कर सकती हैं और फुल बाजू के स्वेटर में बना सकती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से जो है आपको पूरी रो उल्टा उल्टा ही बीन करके कंप्लीट कर लेना है।
अब देखिए सेकंड रो हो गया कंप्लीट, कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है। अब जो है थर्ड रो हमें क्या करना है, जो जैसे हमने फर्स्ट रो में किया था देख लीजिए कैसे, पहले फंदे आप स्किप कर लीजिए, दूसरे फंदे को आप उल्टे बीन लीजिए, उसके बाद फिर से एक दो तीन फंदे उतारेंगे और चौथे फंदे को उल्टा बीनेंगे। देखिए फिर से एक दो तीन, तीन फंदे उतारेंगे, चौथे फंदे को उल्टा बीनेंगे। ऊन अपने तरफ रहे और सिलाई भी अपनी ही तरफ रहेगा, तो इस तरीके से जो है आपको बीन लेना है। ये थर्ड रो है राइट साइड से, इस ऊन को ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, हल्का लूज ही रखेंगे, ढीला करके। उसके बाद फिर हमें इस तरीके से बनाते जाना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये बनेगा। तीन फंदे उतारेंगे, चौथे को उल्टा बीनेंगे, फिर से एक दो तीन फंदे उतारेंगे और चौथे को उल्टा बीनेंगे। ये हो गया। अब हमें पीछे साइड से सेकेंड फोर्थ रो जो है सबको फिर से वापस से उल्टे उल्टे ही बीन ले करके पूरा कर लेना है इस तरीके से। देखिए इस तरीके से कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से फर्स्ट और सेकंड रो बनाना है आपको। अब जो है क्या करना है, यहाँ पे एक सिलाई का गैप दे देना है, इसमें जो है हमें कुछ नहीं करना है और इस तरीके से सीधा सीधा सभी फंदे बीन लेंगे। देखिए इस तरीके से जो है आपको सीधे सीधे फंदे बीन लेने हैं, कुछ नहीं करना है, सिर्फ उल्टा और सीधा सिलाई बीनेंगे तो ये बहुत ही खूबसूरत सा डिजाइन बन करके तैयार हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से आपको पूरी सिलाई जो है सीधी सीधी बीन करके कंप्लीट कर लेनी है राइट साइड से। अब ये राइट साइड से इस तरीके से कंप्लीट हो गया। अब जो है बैक साइड से हमें सभी फंदे उल्टे उल्टे बीन लेंगे, जैसा कि हम स्टार्टिंग से बीनते आ रहे हैं, सभी फंदे यहाँ पे इस तरीके से उल्टे बिनाएंगे। देखिए इस तरीके से बीन लेंगे। अब जो है इसके नेक्स्ट हमें क्या करना है, जैसा कि यहाँ पे हमने बनाया था उसी तरीके से ऊपर बनाना है। तो ये देखिए एक सिलाई जो है सिंपल बीन लेने के बाद फिर से हमें क्या करना है, ये एक फंदे और ये दूसरे फंदे को उल्टा बीनेंगे, फिर एक दो तीन, तीन फंदे उतारेंगे और चौथे फंदे को उल्टा बीनेंगे। एक दो और ये तीन फंदे उतार लेंगे और इस चौथे वाले फंदे को इस तरीके से ऊन और प्लस अपनी ओर ही रखेंगे सिलाई और दोनों को इस तरीके से उल्टा बीन लेंगे। देखिए इस तरीके से लेना है और चौथे में बीनना है, एक दो तीन और ये चौथे वाले को बीन लेना है। फिर से एक दो तीन और ये चौथे फंदे को इस तरीके से आपको बीन लेना, जैसा कि फर्स्ट वाले ड्रॉ में मैंने बताया था बनाने को, सेम ये हो गया। इस तरीके से हो गया ये कंप्लीट, पूरा हो गया। अब जो है पीछे साइड से सभी फंदे उल्टे उल्टे बीन लेंगे, जितने भी आपने फंदे रखे हैं इस तरीके से उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लेंगे। अब ये दो लाइन फिर से बीन लेने के बाद अब यहाँ पे जो गैप दिए हैं वापस से हमें यहाँ पे एक सिलाई जो है गैप देना है, मतलब कि पूरी सिलाई जो हमें है इस तरीके से सीधे सीधे ही बीन लेना है। देखिए इसमें हमें कोई फंदे स्किप नहीं करने हैं और इस तरीके से पूरी सिलाई जो है बीन करके कंप्लीट करेंगे सामने से और पीछे से भी। अब ये गैप देने के बाद वापस से फिर आप इसी तरीके से बीनते चले जाइएगा तो ये बहुत ही खूबसूरत से डिजाइन बन जाएंगे। देखिए लाइनिंग लाइनिंग के शेप में आप इस डिजाइन को स्वेटर में बना सकती हैं और कैप वगैरह में बना सकती हैं, फुल स्वेटर में बॉर्डर बना सकती हैं आप इस डिजाइन का, बहुत ही खूबसूरत नजर आएंगे। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिजाइन प्लस ये वीडियो पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thanks for watching my video. Thank you.